हेलो दोस्तों, welcome to the Backbencher Gamer channel. Resident Evil Village के एक और वीडियो के साथ मैं आ गया हूँ। लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि एक लॉर्ड है Donna doll maker, Donna Beneviento, छोटी सी डॉल है जो कि बहुत ईविल है। इसके घर में मैं आ गया हूँ और इसके घर के अंदर आते ही इसने सारे वेपन्स जो हैं, मेरी गन्स वगैरह सब कहीं गायब कर दी हैं। और ये मैं घर के अंदर कोई पज़ल सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा कि कहाँ जाना है और क्या करना है। यहाँ पर बड़ी-बड़ी अलमारियाँ हैं जिसके अंदर मुझे ऐसा लगता है मैं छुप भी सकता हूँ, और दरवाज़े बंद हैं तो मुझे रास्ता ढूंढना है जाने का। यहाँ पर एक नल था, उसको मैंने खोल दिया, पानी उसका ज़ाया हो रहा है। और बाहर एक टेबल पर एक प्लास्टिक की डमी रखी हुई है ये, और इसके अंदर से मुझे एक चीज़ मिली थी तो मैं इसको फिर से ढूंढता हूँ, इसके अंदर शायद और कोई काम की चीज़ मिल जाए। तो ये तस्वीर जो है ना, ये EthanWinters की बेगम की है। तो ये कह रहा है कि या मेरी, क्या मेरी बेगम की डॉल बना करके रखा हुआ है यहाँ पर। तो यहाँ पर इसके मुंह के अंदर कुछ है तो मैं चेक करता हूँ। ये मैंने मुंह खोला तो कोई कागज़ है या कोई चीज़ तो है, मगर ये कि मैं निकाल नहीं सकता, इसके लिए मुझे कोई पतली सी चीज़ चाहिए होगी पकड़ने के लिए। और इसकी आँख में भी कोई चीज़ नज़र आ रही है मुझे। आप आँख को देखता हूँ मैं तो आँख के अंदर ये कोई परिंदा है, इस तरह से मैं मूव कर सकता हूँ। इसका क्या मतलब है नहीं समझ आ रहा। और हाथ में भी कुछ है। और यहाँ पर मुझे क्या मिला, अंगूठी मिली, तो ये मैंने अंगूठी निकाल ली। ठीक है, तो मेरे पास एक चीज़ और आ गई है, दो चीज़ें तो मिल चुकी है इस बॉडी में से मुझे। और मैं देखता हूँ, और ये इसके राइट हैंड में भी ऑप्शन आ रहा था चेक करने का, तो इसको मैं देख रहा हूँ कि कहाँ पर से क्या निकल सकता है। तो इसकी कोनी के पास से ये हाथ निकल सकता है, तो मैं घुमाता हूँ और ये मैंने ट्विस्ट कर रहा हूँ तो ये आसानी से हाथ निकल गया। और इसके अंदर भी कोई सिंबल था, तीन आंखें थीं जो कि बंद थीं। और यहाँ पर पाँव की तरफ आया हूँ मैं, इसके लेफ़्ट पाँव पे, तो यहाँ पे भी कोई ऑप्शन आ रहा था तो इसको चेक करता हूँ, शायद ये घुटने के पास से अलग हो सकता है, तो इसको मैं हिलाता हूँ और ये अलग किया तो इसके अंदर से एक और पीस मिल गया मुझे। वाइंडिंग की कोई चीज़, चाबी घुमाने की चीज़ है। और देख लेता हूँ इसमें से क्या-क्या मिलता है। तो मैंने देख लिया, यहाँ पर इसके सीने में भी कोई चीज़ है मगर बैंडेज लगी हुई है, तो वो हटाने के लिए मुझे कैंची चाहिए होगी। ये लिखा हुआ है कुछ कट करने के लिए कोई चीज़ चाहिए होगी, तो वो मुझे चीज़ मिल नहीं रही, मैंने पूरी जगह छान मारी। और यहाँ पर एक दरवाज़ा है और इस दरवाज़े पर कोड है, जो कि कोड मुझे नहीं मालूम कि यहाँ पर इस पर क्या कोड लगाना है।
तो ये पज़ल अब सॉल्व कैसे होगा? तो यहाँ पे चलता हूँ और ये मैं नल के पास आया हूँ और मेरे पास जो अंगूठी थी, खून लगा हुआ था, तो ये पानी का शायद यही काम है कि मैं इसको पानी में डाल के देखता हूँ, इसको साफ़ कर लेता हूँ और ये अंगूठी हो गई है साफ़। तो मैं इस अंगूठी को चेक करता हूँ कि इस अंगूठी के ऊपर कोई काम की चीज़ तो नहीं है। तो यहाँ पर मैंने अंगूठी को सेलेक्ट किया और जब मैंने घुमाना शुरू किया तो यहाँ पे मुझे शादी की जो डेट है वो नज़र आई, जो नंबर नज़र आए, तो मैंने कहा अब यही नंबर में जा कर के वहाँ पर उस दरवाज़े पे लगाता हूँ, तो देखते हैं वो दरवाज़ा खुल पाता है कि नहीं। तो यहाँ पर बैठ कर के वो नंबर लगाया मैंने, वो नंबर था ज़ीरो फाइव टू नाइन और इलेवन इलेवन वन वन। तो ये दरवाज़ा खुल गया। ये शादी की डेट थी, EthanWinters की इसी दिन शादी हुई थी और ये एक नया दरवाज़ा, नया रास्ता खुल चुका है। डोना बेनेविएंटो जो है मुझे अभी तक नज़र नहीं आई है। पीछे एक जगह तस्वीर थी उसकी और ये यहाँ पर मैं आया तो दरवाज़ा खुल गया ख़ुद से। तो यहाँ तो मैं नहीं जा रहा, यहाँ तो कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी। और ये कौन सी जगह, फिर से खुद ही बंद हो गया दरवाज़ा, बहुत डर लग रहा है। अच्छा इधर आता हूँ मैं, यहाँ पर। अच्छा यहाँ से तो मैं आया हूँ, यही जगह थी जिससे मैं आया था, इसी लिफ्ट से होता हुआ। मगर ये लाइट रेड नज़र याद नहीं मुझे, शायद ग्रीन थी शुरू में। हाँ यहाँ मैं आया था, ये यहाँ पर प्रोजेक्टर रखा हुआ है, फिल्म वगैरह देख सकते हैं। तो अब ये दरवाज़ा जो ख़ुद से खुला था यही यहीं जाना है। और यहाँ मैं आ गया हूँ और यहाँ पर बहुत सारे डिब्बे रखे हुए हैं, उनमें फ़िल्म वगैरह है और यहाँ पर एक कागज़ है और इसके अंदर कुछ बातें लिखी हुई हैं कि म्यूज़िक बॉक्स चल नहीं रहा। तो म्यूज़िक बॉक्स, इसकी शादी का म्यूज़िक बॉक्स यहाँ क्या कर रहा है, ये भी कह रहा है कि ये क्यों नहीं चल रहा यहाँ पे।
Why is this here?
तो इसकी चाबी है और इसकी चाबी जब देंगे तो इसमें म्यूज़िक बजेगी। तो ये म्यूज़िक जब मैंने हिलाना शुरू किया तो ये जो है सही से चल नहीं रहा था। फिर इसको मैंने सेट किया, अरेंज किया इसको, तो इसमें से ट्विज़र मिल गया मुझे, चिमटा, और इस चिमटे की मदद से वो जो डमी था बाहर रखा हुआ, उस डमी के मुंह के अंदर कोई चीज़ थी वो मैं निकाल सकूँगा। और यहाँ पर इस किस्म की अलमारियाँ हैं जिससे मुझे लग रहा है कि शायद कुछ ऐसा होने वाला है कि हम इसमें छुप सकते हैं। इस तरह की अलमारी जो थी ग्रैनी गेम जो है हॉरर, उसमें भी थी और इसमें छुप जाते थे तो ग्रैनी जब आती थी तो उसको पता नहीं चलता था। तो मैं वापस चलता हूँ उस डमी के पास और उसके मुंह से मैं निकालता हूँ कि क्या, अरे ये क्या है भाई, ये खुद से पिक्चर हिल गई। तो मैं आ गया हूँ यहाँ पर ये हवा से हिल रहे हैं या कुछ हो तो रहा है, गड़बड़ तो है इस घर के अंदर। तो इसके मुंह के अंदर अब मैं खोलता हूँ और ट्वीज़र का इस्तेमाल करूँगा और इसके मुंह के अंदर से चीज़ निकालूंगा। ये मैंने खोला और मेरे पास है ट्वीज़र और ये मैंने निकाला तो ये एक फ़िल्म मिली है मुझे। अच्छा तो ये, अच्छा जैसी मैंने निकाला लाइट बंद खोल होने लगी और अजीब सी कोई आवाज़ आई। और यहाँ पर I can't, कुछ रेडियो में से आवाज़ आ रही है, कुछ समझ नहीं आ रहा कि बोल क्या रहा है। और यहाँ पर एक कमरा था जिसमें प्रोजेक्टर वगैरह लगा हुआ था, तो इस कमरे में चलते हैं और वहाँ जा कर के देखते हैं कि ये फ़िल्म कैसे प्ले करेंगे। तो यहाँ पर एक, दो, तीन, ये तीसरी लगा दी मैंने, पांच फिल्में लटकी हुई हैं। तो इसको किसी तरह अरेंज करना है और अरेंज करने का क्या तरीका है, जब भी मैं इसको प्ले करने की कोशिश करता हूँ तो ये एरर दे देता है, नहीं चलता। तो ये कह रहा है सही से लगाओ, ऑर्डर सही होना चाहिए, पहली कौन सी दूसरी कौन सी। तो यहाँ पर मुझे ये कागज़ मिल गया और इसमें सब कुछ लिखा हुआ था कि वन नंबर पे कौन सी लगानी है और टू थ्री फोर फाइव पे क्या करना है। फिर उसी तरह से मैंने सबको अब मैं ये अरेंज कर रहा हूँ। तो ये पज़ल था और ये मैंने सॉल्व कर दिया। तो यहाँ पर फिल्म चलना शुरू हो गई है। फिल्म में दिखा रहे हैं कि कोई बंद सी गली है और मुकम्मल अंधेरा हो रहा है और इसके अंदर एक जगह है, यहाँ पर एक कुआं है और कुएं के अंदर सीढ़ी जारी है। तो मुझे क्या करना है ये देख करके, यहाँ पर एक डिब्बा भी है और ये डिब्बा क्या करना है, यहाँ पे कुछ सीढ़ी है जो कि कुएं के अंदर लेकर के जारी है। तो क्या मुझे ये कुआं ढूंढना है और इस कुएं के अंदर जाना है। तो ये फिल्म यहाँ तक ख़त्म हो गई और प्रोजेक्टर जो स्क्रीन थी वो गिर गई और यहाँ पर एक और खुफिया दरवाज़ा खुल गया। तो बड़ी अच्छी बात है, पज़ल सॉल्व कर रहा हूँ मैं। और यहाँ पर बहुत सारी छोटी छोटी डॉल्स हैं एक ही शक्ल की, जो कि बाहर जब मैं इस घर के अंदर आया तो वहाँ अच्छा मुझे कैंची मिल गई। ये जो डॉल थी इसी शक्ल की बहुत सारी इस घर के अंदर हैं जगह जगह, और बाहर भी एक कबर पे बैठी हुई थी। तो मैं कैंची का इस्तेमाल करके यहाँ पे मुझे एक रास्ता मिला है, इसको मैंने बैंडेज को काट दिया जो कि खून लगा हुआ था जिन पे। और यहाँ पर ये नया रास्ता है या वही देखा हुआ है। यहाँ पे एक फ़ोन रखा हुआ है, इस फ़ोन को उठाता हूँ, इसमें लाइन की आवाज़ आ रही है, फ़ोन डेड है शायद ये। चलो चलते हैं आगे। अरे खामोशी में फ़ोन बजा, वापस जाते हैं, देखते हैं कौन कॉल कर रहा है मुझे।
और ये इसकी बेगम की आवाज़ आ रही है जो कि मर चुकी है।
Mia?
ये पूछ रहा है मियाँ तुम क्या कह रही हो, और कह रही है कि मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती।
Mia, what are you talking about?
और ये पूछ रहा है कि तुम क्या कह रही हो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। और वो कुछ बहकी बहकी बातें कर रही है। तो इसने फ़ोन रख दिया। हो सकता है ये यहाँ पर जो हॉरर चीज़ें हैं वो कॉल कर रही हूँ मेरी बेगम की आवाज़ में। और यहाँ पर ये नया रास्ता, यहाँ मैं पहले नहीं आया था। और ये दरवाज़ा मिला और ये मैंने खोल दिया। और ये है वापस से, हाँ उसी कमरे में आ गया जहाँ मैंने नल खोला था, ठीक है ना। तो अब क्या करना है, तो हाँ मेरे पास कैंची है, तो ये मैं, यार ये कुछ गड़बड़ हो रही है, कैंची है तो ये मैं इसकी बैंडेज काट सकता हूँ। और देखते हैं कि इसके अंदर से क्या निकलता है। यहाँ पर एक पीस नज़र आ रहा है जो कि मुझे लगता है, हाँ ये हिल गया, हटा दिया मैंने। और इसके अंदर से एक डिस्क मिल गई। तो यहाँ पर एक दरवाज़ा था, उस दरवाज़े में ऐसी चीज़ लगाने की जगह थी। तो मैं जाता हूँ, तो वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, तो ये पज़ल मैंने सॉल्व कर लिया है और अब मैं दरवाज़ा ये खोल सकता हूँ। यहाँ पर ये मैं डिस्क लगा दी है। तो यहाँ तक देखने का आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.